उदयनिधि ने बयान दिया है, अब उस बयान को मुद्दा बना लिया गया है। ये क्या मुद्दे की बात है? मुद्दे बहुत सारे हैं। जैसे इनकी प्रवक्ता नुपुर शर्मा, वो इस्लाम को लेके इस तरह की बातें करती है और हम देश के नागरिक इनकी इन चर्चाओं में अपना वक्त गंवाते हैं। हमें क्या मिल रहा है? बेरोजगारी, भुखमरी। हम टैक्स दे रहे हैं आटे पे, नमक पे, पढ़े लिखे नहीं है, शिक्षित लोग हैं, झोला लेके आए, झोला लेके चला जाऊंगा, खुद कहते हैं। आज हम इनकी बातों में बताओ हमारे देश के नाम पर किस तरीके से गंदी राजनीति कर रहा है आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी। कितना पैसा केवल इंडिया नाम को, इंडिया भी भारत है, उस नाम को हटाने में, हिंदी करने में, भारत करने में कितना पैसा खर्च हो रहा है। संसद में स्पीकर बंद हो जाता है, आपकी मीडिया उन्हें दिखाना नहीं चाहती। संसद में जब राहुल गांधी जी बोलते हैं तो आप, आपके संसद में आपके पार्लियामेंट के अध्यक्ष को दिखाया जाता है, राहुल गांधी जी की आवाज़ सुनने में आती है। राहुल गांधी जी को बोलने दे रहे हैं क्या आप लोग? मुद्दे ये होने चाहिए। आज दिल्ली की जनता किसे मतदान करेगी विधानसभा के चुनाव में? जिस मुख्यमंत्री के पास ना ढोल ना मजीरा ना कोई ताकत, एक जोकर के लिए मतदान करेंगे। जो दिल्ली विशेष राज्य के दर्जे के लिए मतदान करती थी, आज नरेंद्र मोदी ने जय श्री राम कर करके, धर्म का पाठ पढ़ा पढ़ा के, हिंदू मुसलमान कर करके आज विशेष राष्ट्र तो छोड़ो, दिल्ली के मुख्यमंत्री के सभी अधिकार छीन लिए।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं National Dastak. तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि ने एक विवादित बयान दे दिया। सनातन जो है डेंगू, मलेरिया, कोरोना के जैसा है, इसे खत्म कर देना चाहिए। जिसके बाद बीजेपी ने इस मुद्दे को तबीयत से उछाला है और एक मुद्दा बना लिया है और कांग्रेस को लगातार इंडिया गठबंधन और कांग्रेस को घेरने का काम शुरू कर दिया है। कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि इंडिया गठबंधन ने अपने ही खिलाफ ब्रह्मास्त्र दे दिया है बीजेपी को। क्या कहेंगे, ये कितना सच है? कहीं ना कहीं ये बात सच है कि इंडिया गठबंधन ने ब्रह्मास्त्र दे ही दिया है बीजेपी को अपने ही खिलाफ।
महागठबंधन भारत के द्वारा, उसके जिम्मेदार किसी भी नेता के द्वारा किसी भी तरह का बयान नहीं है। उदयनिधि ने बयान दिया है, अब उस बयान को मुद्दा बना लिया गया है। ये क्या मुद्दे की बात है? मुद्दे बहुत सारे हैं। मुद्दा ये है कि आज किस तरह से मणिपुर के क्या हालात हैं। मुद्दा ये है कि देश में तमाम राज्यों से बड़े पैमाने पर महिलाएं गायब हो रही हैं। जैसे गुजरात से इकतालीस हज़ार महिलाएं गायब हैं, मध्य प्रदेश से अड़तीस हज़ार महिलाएं गायब हैं, महाराष्ट्र से अड़तीस हज़ार महिलाएं गायब हैं। अब इन पे कोई ये मुद्दा नहीं है क्या?
ये महिलाएं कहाँ जा रही हैं, इनके साथ क्या?
ये सनातन भी 80% लोगों का मुद्दा है।
ये एक राजनीतिक दल द्वारा हम अपनी वास्तविकता से दूर हट जाएं, एक मनोवैज्ञानिक जो माहौल बना रखा है मीडिया ने, काल्पनिक दुनिया बना रखी है एक, उस काल्पनिक दुनिया में हम किस तरीके से गुमराह रहे हैं। सनातन धर्म पे हमला करने वाले बड़े बड़े तीस मार खां आए, बड़े बड़े तीस मार खां, और उसमें से एक सिकंदर भी था, दुनिया जीतने आया था। क्या हुआ? सनातन धर्म कल भी था, आज भी है और आने वाले दिनों में भी रहेगा। उदयनिधि का पूरा परिवार, इनके पापा, इनकी मम्मी, इनकी अम्मा, ये सारे लोग मंदिरों में जाके 40-40 लाख रुपए का चढ़ावा चढ़ाते हैं और जनता को बेवकूफ़ बनाने के लिए। और भारतीय जनता पार्टी तो इंतजार करती है कि कौन किस तरह से इस तरह की बातें करे। जैसे इनकी प्रवक्ता नुपुर शर्मा वो इस्लाम को लेके इस तरह की बातें करती है और हम देश के नागरिक इनकी इन चर्चाओं में अपना वक्त गंवाते हैं। हमें क्या मिल रहा है? बेरोजगारी, भुखमरी, हम टैक्स दे रहे हैं आटे पे, नमक पे। आप देखिए, 70 साल इस देश पे शासन करने वाली सरकार है कांग्रेस। नमक पे टैक्स कभी लगाया? कभी दूध पे टैक्स लगाया? कभी आटा पे टैक्स लगाया? बड़ी बड़ी बातें करते हो, भारत को विभाजित कर रहे हैं ये लोग। आज इंडिया के नाम पर किस तरीके से राजनीति की जा रही है। इंग्लिश में प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कहते हैं, हिंदी में भारत का प्रधानमंत्री कहते हैं। पढ़े लिखे नहीं है ये लोग, पढ़े लिखे नहीं है, शिक्षित लोग हैं। झोला लेके आए, झोला लेके चला जाऊंगा, खुद कहते हैं। आज हम इनकी बातों में बताओ, हमारे देश के नाम पर किस तरीके से गंदी राजनीति कर रहा है आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी। कितना पैसा केवल इंडिया नाम को, इंडिया भी भारत है, उस नाम को हटाने में, हिंदी करने में, भारत करने में कितना पैसा खर्च हो रहा है, कितना पैसा इस जी ट्वेंटी के आप फंक्शन में खर्च कर रहे हैं। इससे पहले क्या देश में कोई फंक्शन नहीं हुआ? जी ट्वेंटी जैसे हमारे देश में प्रोग्राम नहीं हुए। हमारे देश के प्रधानमंत्री को जनता से डर लगता है, जो आपने दिल्ली बंद कर दी है। जब हमारे देश के प्रधानमंत्री किसी भी देश में जाते हैं तो वहाँ की पब्लिक आपने टीवी पे देखी होगी, मोदी जी का स्वागत करती है। इस देश में कोई भी बाहर का राष्ट्रपति आएगा उसका स्वागत नहीं कर सकते हम भारत के नागरिक, हमें घरों में बंद कर दिया है। रास्ते में जो लोग आते हैं, जो जोकर जुब्बियां आती हैं, उनको आपने तानाशाही हुकूमत के तहत हटा दिया है। उनके आज बच्चे किस तरह भटक रहे हैं, आज किसी को पता है? आज तक किसी भी टीवी चैनल पर जिन बच्चों आज भटक रहे हैं इस प्रोग्राम के कारण, जिनके घर उजाड़ दिए गए हैं 3 दिन के लिए, अब जो दिहाड़ी मजदूरी जिनकी बंद हो गई है, उनके विषय पे आज कौन चर्चा करेगा?
अरे जनता जनता को कोई दिक्कत नहीं है, वो खुश हैं कि विदेश से मेहमान आ रहे हैं, उनकी सुरक्षा के लिए सब किया जा रहा है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, मोदी जी जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं।
सबका साथ। ये कौन सी जनता कह रही है? आपने किस जनता का ये हमें आप प्रोपगंडा बता रही हैं कि जनता खुश है?
अगर जनता खुश होती तो आज दिल्ली को इस तरह बंद करना पड़ता कि हम नहीं देख पाए कि हमारे देश में बाइडन साहब आ रहे हैं, हम ना देख पाए हमारे देश में किस किस देश के राष्ट्रपति आ रहे हैं, हमको उनके दर्शन ही ना हो, दर्शन ही ना हो। आप जनता को कैद कर दो, प्रोग्राम बनाओ और दिखाओ चांदी की थाली, चांदी की प्लेट, चांदी के चमचे, और देश के नागरिक पर रोटी नहीं है खाने को, रोटी नहीं है खाने को। फिर आप कहते हैं कि उदयनिधि ने क्या कह दिया, बकवास कर रहा है उदयनिधि, कौन सा देश का नागरिक नहीं जानता, बताओ उदयनिधि।
तो इसके लिए इसके लिए पहले बात सुनिए सभी, जब आपने नुपुर शर्मा का एग्जाम्पल दिया, जब नुपुर शर्मा ने बयान दिया था, बीजेपी ने उनको निलंबित कर दिया, पूरे बीजेपी को टारगेट किया जा रहा था कि पूरी बीजेपी माफी मांगे, कांग्रेस क्यों बच रही है अब?
उदयनिधि कांग्रेस के किसी नेता ने इस तरह की बात कही है, आप कांग्रेस को क्यों टारगेट कर रही हैं?
इंडिया गठबंधन, पूरे गठबंधन में कांग्रेस है ना।
महागठबंधन भारत है और गठबंधन में उनकी एक स्टालिन की एक अपनी पार्टी है।
हम्म।
आप स्टालिन को इस बात के लिए बोलिए ना, महागठबंधन
कितने लोगों ने कहा कि वो गलत है?
सबको कहना चाहिए जिसे लगता है अपनी अपनी मानसिकता। कांग्रेस पार्टी ने क्या उनको सही ठहराया है क्या? राहुल गांधी जी ने कोई बयान दिया, प्रियंका गांधी जी ने कोई बयान दिया?
क्यों नहीं दिया? वही तो बात है, अब तक राहुल गांधी ने, प्रियंका गांधी ने कुछ बयान क्यों नहीं दिया? जनता जानना चाहती है ना कि उनका स्टैंड क्या है इस पर।
स्पीकर बंद कर देते हैं आप लोग जब वो बयान देते हैं तो संसद में स्पीकर बंद हो जाता है, आपकी मीडिया उन्हें दिखाना नहीं चाहती। संसद में जब राहुल गांधी जी बोलते हैं तो आप आपके संसद में आपके पार्लियामेंट के अध्यक्ष को दिखाया जाता है, राहुल गांधी जी की आवाज़ सुनने में आती है। राहुल गांधी जी को बोलने दे रहे हैं क्या आप लोग? किस तरह से उनकी सदस्यता को छीना गया ये देश देख रहा है। किस तरह से आज गरीबों की आवाज़ को आप दबा रहे हैं, बेरोजगारों की आवाज़ को आप दबा रहे हैं। किसान से वादा किया था आपकी आय दो गुना करेंगे, किसान की आज आय क्या है, किसान की आज क्या परिस्थितियां हैं, आप मुद्दा नहीं बनने देना चाहते। आप ये फालतू की बात, इससे हमें क्या मिलेगा? स्टालिन ने कह, स्टालिन और उसके बेटे ने कह दिया तो क्या हो गया, इससे क्या हमारा धर्म, सनातन धर्म,
अस्सी फीसदी लोगों की भावनाएं आहत हुई हैं।
अस्सी प्रतिशत लोगों की भावना आहत हुई है।
हाँ, उनके धर्म के बारे में कहा गया है कि वो डेंगू मलेरिया है, उससे एक कदम आगे बढ़ के उसे बोला गया कि एचआईवी है।
स्टाल इस उधर भावना आहत उस ढोंगी की हुई है जो हमारे सनातन धर्म की दलाली करता। कैसे? वो एक हिंदू राष्ट्र बना रहा था, कह रहा था अगर अप्रैल में हिंदू राष्ट्र घोषित नहीं होगा तो मैं जल समाधि ले लूंगा। वो अभी जिंदा है। ऐसे ढोंगी, मतलब संत है, संत की एक वाणी होती है, संत का एक विश्वास होता है, संत का एक चरित्र होता है। सम, जल समाधि नहीं ली, मोदी ने हिंदू राष्ट्र नहीं घोषित किया। अब वो प्रोपगंडा झूठा संत ढोंगी अपराधी है वो। आज उसकी अगर हमारे देश की एजेंसी जांच करें तो वो अपराधी निकलेगा। आप उन जैसे लोगों की बातों को आप जनता मानती हैं। अरे ये ढोंगी हैं, धीरेन्द्र शास्त्री जैसे लोग जो धर्म की गद्दी पर बैठकर रावण की तरह, जैसे रावण ने सीता माता का अपहरण करने के लिए साधु का भेष धारण किया था, ये देश की जनता को धर्म के नाम पर बगराने के लिए ये कुछ मुट्ठी भर ढोंगी। आज दुर्भाग्य ये है कि हमारा देश, हमारे देश के सनातनी आज अपने धर्म की रक्षा इन ढोंगी लुटेरों से नहीं कर पा रहे हैं, इन राजनीतिक नेताओं से नहीं कर पा रहे हैं, जो समय समय पर उल्टे सीधे बयान देकर हमारी वास्तविक जनता की जरूरत, पीड़ा और उनकी उपयोगी चीज़ों के की बात ना हो सके, वो मुद्दे ना बन सके। आप धर्म के नाम पर अभी आने वाले चुनाव पर राम के नाम पर,
मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे ने उदयनिधि का समर्थन किया है।
दुर्भाग्य ही है, दुर्भाग्य ही है। तभी तो आप लोग इस तरह की को इस मुद्दे को बना रहे हैं। मुद्दा तो ये है कि सोशल मीडिया पर किस तरीके से सोशल मीडिया के अधिकार छीने जा रहे हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहते हैं कि मीडिया सच नहीं दिखाता, झूठ दिखाता है। ये मुद्दा नहीं है क्या? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा दिए गए दिल्ली की जनता को अधिकार, अरविंद केजरीवाल को दिए गए अधिकार अध्यादेश के माध्यम से किस तरह से तानाशाही हुकूमत ने छीन लिए। मुद्दे ये होने चाहिए। आज दिल्ली की जनता किसे मतदान करेगी विधानसभा के चुनाव में? जिस मुख्यमंत्री के पास ना ढोल ना मजीरा ना कोई ताकत, एक जोकर के लिए मतदान करेंगे। जो दिल्ली विशेष राज्य के दर्जे के लिए मतदान करती थी, आज नरेंद्र मोदी ने जय श्री राम कर करके, धर्म का पाठ पढ़ा पढ़ा के, हिंदू मुसलमान कर करके आज विशेष राज्य तो छोड़ो, दिल्ली के मुख्यमंत्री के सभी अधिकार छीन लिए। आप लोग, आप लोगों के लिए मुद्दा वो एक,
धर्म का पाठ, एक बात बताइए, धर्म का पाठ कौन नहीं पढ़ा रहा है? राहुल गांधी मंदिर नहीं जाते, केजरीवाल हनुमान मंदिर नहीं जाते, अखिलेश यादव अपने आप को कृष्ण के वंशज नहीं कहते।
राहुल गांधी जी ने कब मंदिर के नाम पे या धर्म के नाम पर वोट मांगा? आप मुझे बताएं, पूरे मीडिया को चैलेंज है। राहुल गांधी जी ने कब अपने, अपने माता पिता दादी के जो त्याग और बलिदान पर कब वोट मांगा? वो नरेंद्र मोदी जी की तरह रोकर देश की जनता को, को भावनाओं के तहत भ्रमित नहीं करते राहुल गांधी जी। राहुल गांधी जी ने केवल देश की जनता के सामने सच बोला। आज पूरे संपूर्ण भारत के सामने राहुल गांधी जी का सच है। और ये उदयनिधि क्या है? क्या भारतीयों को, क्या इस देश के हिंदुओं को, सनातनियों को ये लगता है कि कोई एक टुच्चा सा आदमी अगर हमारे धर्म पर टिप्पणी कर देगा तो वो मुद्दा होना चाहिए, या ये मुद्दा होना चाहिए हमारे बच्चों की शिक्षा आज कितनी महंगी कर दी गई है, आज हमारी किचन का आज खर्चा कितना बढ़ा दिया गया है, आज बेरोजगारी इस चरम सीमा पर है कि हमारे घर के माता पिता भाई बहन के नौकरी करने के बावजूद भी आज हमारे घर की सभी समस्याएं दूर नहीं हो पा रही हैं। मुद्दा ये होना चाहिए,
उदय उदय उदयनिधि टुच्चा सा आदमी नहीं है, वो तमिलनाडु में कैबिनेट मिनिस्टर है, वो बहुत बड़ा एक एक्टर है, प्रोड्यूसर है, वो एक मुख्यमंत्री का बेटा है।
तभी ये बयान दिया है, ऐसा बयान देने वाला टुच्चा नहीं होगा तो क्या होगा? आप बताइए मुझे, इसे टुच्चा नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? इसके माता पिता और स्वयं स्टालिन जाके मंदिरों में सोना चांदी क्यों चढ़ाते हैं और उनका बेटा इस तरीके का बयान दे रहा है। स्टालिन ने क्या बोला? आप जनता को भ्रमित करते हैं, आप जनता के साथ खिलवाड़ करते हैं। ये लोग जनता के साथ जिस तरह का आज व्यवहार कर रहे हैं और जिस तरह से जनता की भावनाओं से खेल रहे हैं, जनता को इस पर चिंतन करना चाहिए। वोट देने का अधिकार हमारा आपका है। हमने आपने ऐसे नेताओं को चुना है जो नेता हमारी आपकी बात ना करके किस तरीके की बातों को कर रहे हैं और जिन्हें मुद्दा बनाकर हमारी सारी परेशानियां, मजबूरी, देश की हालत। आज चाइना ने हमारे देश की ज़मीन पर कब्जा कर लिया है। चाइना ने मानचित्र पेश कर दिया है कि ये हमारी भूमि है। अरुणाचल प्रदेश और अस्काई चीन आज अपने अपने मानचित्र में चाइना ने शामिल कर लिया, वो चाइना का हिस्सा है। मुद्दा ये नहीं होना चाहिए कि देशवासियों, कहाँ गई मातृभूमि के लिए बड़ी बड़ी बात करने वाले, कि अखंड भारत की बात करने वाले मोहन भागवत, जो पीओ के लिए पीओके को लेकर हमारे संसद में अमित शाह कहता था जान दे देंगे। चाइना ने ये मानचित्र पेश कर दिया, अमित शाह के मुंह से क्यों नहीं आवाज निकल रही? आज मुद्दा ये है, यह मुद्दा ये होना चाहिए, चाइना ने हमारे खिलाफ ऐसा मानचित्र पेश किया, क्या जवाब दे ये भारत सरकार की? दस सिर के बदले दस सिर के बदले बड़ी बड़ी बातें राजनाथ सिंह देश के रक्षा मंत्री जी करते थे। चाइना से आंख से आंख मिलाकर बात करने की बात करते थे, लाल आंख दिखाने की बात करते थे। आज राजनाथ सिंह धर्म के पीछे क्यों छुपे हुए हैं? आज राजनाथ सिंह देश को धर्म की टोपी क्यों पहना रहे हैं? आज राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री पद की जिम्मेदारी क्यों नहीं निभा रहे? जब ये गृह मंत्री थे तब इन्होंने किस तरीके से इनकी चूके के कारण पुलवामा जैसा हमला हुआ और सत्यपाल मलिक इनकी पार्टी का नेता, इनके द्वारा इनकी गैर जिम्मेदाराना हरकत देश के सामने लाया। ये फूट कहते हैं महागठबंधन भारत में है, फूट महागठबंधन भारत में नहीं, फूट भारतीय जनता पार्टी में है। और आज देश भाजपा के खिलाफ है। आने वाले 2024 के चुनाव में राहुल गांधी जी देश के पीएम होंगे।
तो जाहिर है कि ये जनता को सोचना है कि कौन उसके हित में काम कर रहा है और कौन सिर्फ वोट बैंक की राजनीति कर रहा है। जिस उदयनिधि ने यह बयान दिया कि सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए, उनका पूरा परिवार मंदिर में दान करता है, भंडारा करवाता है और वो खुद उदयनिधि अपनी फिल्म की शूटिंग स्टार्ट करने से पहले पूजा पाठ करते हैं, उसके बाद शूटिंग स्टार्ट करते हैं। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरामैन आशीष के साथ ब्यूटी गिरी, national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।